परिचय जनसंख्या में तीव्र, तेज वृध्धी के कारण हम जनसंख्या विस्फोट का निरीक्षन करते हैं हाँ, ये सब मृत्युदर में कमी और जीवन काल में वृध्धी का परिणाम है तो आओ इस पाठ में हम जनन के बारे में विस्तार से चर्चा करें उद्देश्य जनन स्वास्त के महत्व को समझना यौन संचारित रोगों को पहचानना जनसंख्या के नियंत्रण की विधियों को समझना लिंग अनुपात को समझना जनसंख्या आकार को पहचानना जनन स्वास्ते जनन स्वास्ते सामान स्वास्त के वे सभी पहलू हैं जो की एक मनुष्य के सामान ने सुरक्षित तथा संतुष्ट जनन जीवन को बढ़ावा देने में सहयक हैं यौन संचारित रोग वे रोग जो यौन सम्बंधो द्वारा एक संक्रमित प्राणी से स्वास्त प्राणी में संचरित होते हैं यौन संचारित रोग कहलाते हैं ये विभिन सूक्ष्म जीवों द्वारा जो की यौनी, मुत्रमार्ग, गुदा और मुक्ल के गर्म और नमी वाले वातावरण में रहते हैं, इनके द्वारा उत्पन होते हैं कुछ यौन संचारित रोग निमन हैं, सुजाक यानी गौनुरिया, सिफिलिस, ट्राइकोमोंस्ता, एड्स, सुजाक यानी गौनुरिया, नाइजेरिया गौनुरिया जीवानु द्वारा होता है, इस रोग का मुख्य लक्षन मूत्रो जननमार्ग में सूजन तथा जलन है, तथा पेशाप करते समय, रोगी को अत्यदिक जलन महसूस होती है, यह जीवानु नर्ग के मूत्रमार्ग और मादा के गरभाशे गृवा को संदूशित करता है, सिफिलिस, ट्रेपोनेमा, पेडेलियम जीवानु द्वारा होता है, मूत्रो जननमार्ग की म्यूकस जिल्ली में धब्बे यानी चकत्ते होना तथा जननांग पर अलसर होना आदी इस रोग के मुख्य लक्षन है, ट्राइकोमोनस ता एक प्रोटो जोवा, ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस द्वारा होता है, मादाओं के मूत्रो जननमार्ग द्वारा कुछ योनी स्राव इस रोग का मुख्य लक्षन है, एट्स एक विशाणू HIV द्वारा होता है, जो की शरीर की प्रतिरोधक्षमता को कम कर देता है, तथा जिससे शरीर किसी भी रोग से जल्दी ही ग्रासित हो जाता है, एट्स के संचारण के माध्यम योन संबंध, संदूशित प्राणी के रक्त का रक्ताधान यानि स्थानांतरण, संदूशित सुई का प्रयोग, सरगबता यानि गर्भावस्था के दौरान, अपरा द्वारा मात्र से शिशु में आना आदी है, जन्म नियंतरण की विधियां यान्तरिक अवरोधक विधि यान्तरिक अवरोधक विधि में शारीरिक बाहे युक्तियां जैसे कॉंडोम, डायाफ्रॉम और ग्रीवा टोपी प्रयुक्तो होते हैं, जो की संभोग यानी मैथुन के दौरान शुक्राणों को स्त्री के जननमार्ग में घुसने से रोक देते हैं, अताह यह उनके बीच में रोधक की भाती कारे करता है। अन्ता गर्भाशे युक्तियों का प्रयोग गर्भाशे में अंतर रोपन को रोखता है। यह युक्ति कौपटी है जो की डौक्टरों या अनुभवी नरसों द्वारा गर्भाशे में सुरक्षित रूप से लगाई जाती है। रासाइनिक विधी में स्त्रीयों द्वारा विशिस्ट आउशधियां प्रयोग की जाते हैं जो की दो प्रकार की होती हैं मुखवाली गोलियां और यौनिवाली गोलियां मुखवाली गोलियों को मुखिये गर्भ निरोधग भी कहते हैं जो की शरीर के हार्मोनों के संतुलन को बदल देती हैं जिसे की अंड का त्याग नहीं होता और निशेचन नहीं हो सकता है शल्ले क्रियात्मक विधियां शल्ले क्रियात्मक विधियों में नरों में शुक्रवाहक के एक छोटे से हिस्से को काट या बान दिया जाता है इसे शुक्रवाहक उच्छेदन यानि वासेक्टोमी कहते हैं, अताह शुक्रवाहक रोधित हो जाता है। इस प्रकार शुक्राणूं का स्थनांतरन रुख जाता है। मादाओं में अंड वाहिनी नली का शल्ले क्रियाओं के द्वारा काट या बांध दी जाती है। इसे नली का उच्छेदन यानि टुबैक्टोमी कहते हैं, अताह अंड गर्भाशे तक पहुँचने में सक्षम नहीं होता है, तथा इस प्रकार निशेजन नहीं हो पाता है। इस लिए जन्म से पहले भुरून के लिंग का पता लगाना एक कानूनन अपराद माना गया है। जनसंख्या का आकार जनन की सहायता से जीव अपनी जनसंख्या में वृध्धी करते हैं एक निश्चित जनसंख्या में जन्म तथा वृत्यू की दर जनसंख्या का आकार निर्धारित करती है जनसंख्या में व्रिध्धी तब होती है जब जन्मदर व्रिध्यूदर से अधिक होती है क्या आप जानते हैं? मानव जनसंख्या व्रिध्धी की चर घातां की अवस्था एक हजार सासो पचास एडी में शिरू हुई थी विश्व की मानव जनसंख्या अगले 30 वर्षों में 9.5 अरब तक पहुँच जाएगी भारत ऐसा पहला देश पना जिसमें 1951 में सरकार द्वारा प्रवर्तित परिवार नियोजन को अपनाया गी नाकू राष्ट्रिये एट्स नियंतरन संस्था भारत ने 1987 में राष्ट्रिये एट्स नियंतरन संस्था प्रारंप की थी प्रतिक वर्ष एक दिसंबर विश्व एट्स दिवस के रूप में मनाया जाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं मानव जनसंख्या में तीवर व्रिधी जनसंख्या विस्फोट कहलाती है इसका मुख्य कारण व्रिध्यु दर में तीवर ग्रावट और जीवन दर में तीवर बढ़ोत्री होना है जनसंख्या विस्फोड के परिणाम अनुसार कुप्रभाव उत्पन्य होते हैं इसलिए ततकालीन जनसंख्या नियंत्रण की आविशक्ता है जनसंख्या वृध्धी परिवार नियोजन कार्ग्रमों के द्वारा रोकी जा सकती है जिसके अंतरगत विभिन्य प्रकार के यांत्रिक, रासाइनिक, शल्ले, क्रियात्मक और प्राकृतिक विध्या आती हैं यौन संचारित रोग आसुरक्षित यौन क्रियाओं के द्वारान संचारित होते हैं एड्स, क्लेमीडियेता, सुजाक यानि गोनोरिया, सिफिलिस, हैबिटाइटिस बी, जननिक परिसर्प यानि जनाइटिल हपीज और ट्राइको मोनस्ता आदी कुछ सामाने यौन संचारित रोग हैं जीवन साथी के साथ वफदारी निभाकर तथा समलेंगिक्ता, वैश्यवरित्ती तथा अनेक लोगों के साथ सेक्स करने को रोग कर इन्हें प्रबंधित तथा नियंत्रित किया जा सकता है छोगो कर दोगी झालें प्रोग कर झालेंगर प्रोग ज़ा कर दो ववथ किया तोल टोग दोग सब सकता है अ किया थ्लिव तो ए्लीन झालेंगे, सस्द भ्ली झालें, वन के वर है फ्ली